बीती रात एक मरीज की मौत हो जाने पर उसके परिजनों ने जिलाचिक इतसाल्य ललितपुर के इमजेंसी वार्ड में जमकर काटा हंगामा प्राप्ट जानकारी के अनुसार जिलाचिक इतसाल्य के इमजेंसी वार्ड में देर रात चंदेरी मध्यप्रदेश निवासी तीस वर्षिय हर किशन को पेट दर्द की शिकायत के चलते उसके परिजन अस्पताल लेकर आए यूवक अपने साले के यहां ललिटपुर के नहरू नगर आया हुआ था चिकित्सकों के मुताबिक यूवक नशा भी किये हुए था चिकित्सकों ने उसके परिजनों से जब नली डालकर पेट की सफाई करने की बात कही तो उनके परिजनों ने इंकार कर दिया डॉक्टरों ने युवक का समुचित इलाज किया लेकिन इलाज के दौरान युवक की संभवत्त हिदयगाद से मौत हो गई युवक की मौत होते ही उसके साथ हाए तीमारदारों ने जमकर हंगामा काटा और मौके पर मौझूद स्वास्थ्य कर्मियों से अभधरता भी की पुलिस को सूचना देने पर डायल 112 चेतक और कोतवाली पुलिस कब पहुचने के बाद मामले को संभाला और युवक के शव को मोर्चरी में रख दिया है फिलहाल किसी के खिलाफ अभी तक मामला दर्ज नहीं किया गया था नवोदे प्लस टाइम्स के लिए ललितपुर से नासर मीडिया की रिपोर्ट आई काम करते थे ओस भागवगी चेमिले थे लिए खिंदी बढ़े रहा है अजिए और यह सीदा भल बढ़ेरा इसे और क्या दिन सरुके दिया हमई परसो नार सहे फोबाया ती दूनों बहने दूनों बहनूर में क्षोर में और चने रिनों तो दूनों साथ आई थी उसन अस्पताला है फिर अस्पताला है, इलाज हुआ है, इंदियक सन्व गहरा लगी, शिली मेंदार के बता है, अबरा चानला है, तो देर रात का मावला है, क्या असर पूरा मावला है? नेरुनगर निवासी जो चंदेरी से उनके अहां गेस्ट साय रहा था, ज्यादा अलकोहल पीने की वज़े से पेट दद की सिकायत के लिए भरती हुआ था, यहां पे इलाज किया, घरवालों ने गेस्टिक लवाज कराने से मना किया, इस वज़े से उसकी हाला बिगल गई औ इलाज के दोरान इक्सपायर हो गया, फिर उन्हों ने अनाप चनाप कहते हैं भी स्टाफ पर आरोप लगाया और गाली गलोच की तर इसको सिकायत को देखते हैं भी सौप मर्चली में रखवा दिया गया जिसे पोस्टमार्टम होने के बाद सामने आ जाए जाए लिए कर अजा बाद सामने याए जाए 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 जाएं पर आ जाए जाए